धाकड खबर पेखौप सुमा पेबाक अंदाज लेकिन जिस खबर पे सबसे ज्यादा फोकस होने वाला है वो है दिली वाकबोर्ड से जुड़ी दिली वाकबोर्ड एक करोडों की जमीन पर कुछ ऐसा कर रहा है कि उसकी भूमिका पर गंभीर सवाल खड़े हो रहे हैं जबके वहां पर लोग एक इन्वरस्टी बनाना चाहत इसके आलाव आप लोग फेस्बुक पर देखना है तो उमरे पेज को लाइक कर सकते हैं या फोलो कर सकते हैं प्लेस्टोर पर जाकर आप लोग अमरे एप को भी डावलोड कर सकते हैं शुरुवाज जिस कबर से करने जा रहे वारी कश्मीर से जुड़े हुई आपको पता ह पांच अगस्त को कश्मीर में सब कुछ बदल दिया गया था धारा 370 में बद्राव करके जी से मोधी सरकार कहती है उने खटम कर दिया धारा 370 में बद्राव करके 35 जो स्पेशलिस टेटरस था उसको खटम कर दिया यूनियं टरेटरी बना दिया जमूर कश्मीर को और लगा को एक अलग यूनियं टरेटरी बना दिया जम्मू कश्मीर जो यूनियं टरेटरी बना वहां पे चुनाओ होगा हाला कि ताज़ा अपडेट अब यह आ रहा है कि विरोध को देखते हुए 55 दिनों से मामले सिमट नहीं रहे है तो यह मोधी सरकार रिटर्न करने जा रही है यूटरन लेने जा रही है यूटरन यह लेगी कि अब उसको यूनियं टरेटरी नहीं रखेगी उसको पूरा का पूरा राज्य का दर्जा दे सकती है ताकि लोगों को कुछ दे के बहुत कुछ ले के कुछ दे दो उनका हुस्सा कम हो जाए लेकिन उस पे कभी और बात करे नहीं मिल पारी हैं till देखे कशमीर में जो निजी तालिमी एदारों के आसाथे हैं वो भुक्मरी के शिकार हैं कुछ लोगों ने जो है नोकरी से यानि उमीद जो है छोड़ करके दूसरे काम करने शुरू कर दी हैं कुछ लोगों ने मजदूरी करना शुरू कर दिया है एक जो है ना ना बताने के लिए कहा है और उन सब की परेशानिया जो है यही है इसलिए के कश्मीर में जो है कश्मीर में क्या तकरीवान हर्ज सभी बड़े शहरों में जो है ज्यादा तर इसकूल की बात करें तो निजी इसकूल ज्यादा होते हैं तर नबे विजद निजी इसक जो मैनेजमेंट हैं उन्हें कहां से सेल्डी देगे उसके पास से कुछ निया रहा है वो कहां से देगा घर से लाके तो देखा नहीं दुकानों की तो खलत यह बता ही जा रही है आपने देखा होगा शोग बनकेडेजी ने अनिल जैन नाम के पत्रकार से बात की जो परिस्ट बतका आए महां का दोरा करका दो गंटे सुबह दुकान खुलती है दो गंटे शाम में दुकान खुलती है आप जीके देख सकते हैं लेकिन जुमले बाजी कड़ने में इस सरकार के द्वारा कोई कमी नहीं रखी जा रहे टीचर भुकमरी के कागार पर आगे मजदूरी ढो लेकिन मजदूरी भी उनको मिली रहे टीचरों की अब बताई जब शिक्षक एक मजदूर बन जाएगा तो फिर बचा गया पुरे देश के अंदा शिक्षक को तो कहा गया था मैं बच्पन में बढ़ा गया था गुरू गोविंदियो खड़े काको लाके पाए बलिहारी गु मजदूरी करो क्यों शायद वो मुस्लिम है उस स्टेट का जो टीचर और मुस्लिमों को बरबाद करने का इस सरकार ने कुछ जादा ही ठेका ले लिया है दूसरी खबर का रुकर ले थे वो भी कश्मीर से जुड़ी भी आ रही है कश्मीर की एक स्टूडेंट है उसने आरो की खिदमात जो है कश्मीर में बंद होने की वज़े से जो है उसे ना नोटिस मिला ना उसके मुबाइल नंबर होने के बावजूद उसे मुबाइल पर इतला दी गई उसके बावजूद उसने वो खुद अंदाजे से के दाखला का का टाइम खतम हो रहा है मैं खुद वो बाकाइदा हवाई जहाज से दिल्ली आई और जामिय मिल्ली पहुंची, वहाँ पे उसने मालूम किया तो बताया कि तुम्हारा नाम लिस्ट में आया है, तीन बार आया उसने बताया, यानि वहाँ के लोगों ने बताया, उसके बाद वो आफिस गई, आफिस में उसे बताया, पहले बताया गया कि हाँ तुम्हारा नाम लिस्ट में है, तुम कल आना तुम्हारी दाखले की कारवाई हो जाएगी, उसके बाद वो अगले दिन आती है, अगले दिन उसे ये बताया जाता है कि हाँ तुम्हारा नाम तो है लेकिन वो वक्त जो है निकल चुका है 25 अगस तो उसकी लाश डेट थी अब तुम जो है वाइस चांसलर के पास जाओ ठीक है वो वाइस चांसलर के पास जाती है वाइस चांसलर ये कहता है कि तुम जो है उसके रिजिस्टार के पास जाओ तो इस तरह से जो है उसको गुमाया गया एडमिशन ही दिया जी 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 वो परेशान हो करके जो है आखिर जो है जब परेशान हो के दोबारा गई तो उस का नाम है लड़की सिरीनगर की रहने वाली है लड़की का नाम नीलम फारूुक है किसने कहा यह डायलोग जो यह बततमीजी से बोला उस लड़की को गार्चाव पतर भूत पतर गॉर्चया फ इसके वहां गई इसने अपनी जब समस्या बताई तो वहां किसी ने जो है एक सिफारिशी लेटर इनको दिया जो इसने वहाँ यानि इन इंट जामिया को दे दी है अब उसके बाद अभी तक उन्हें जो है कोई जवाब नहीं मिली है इस अमल को पांच-छे दिन हो गुजर चुके अब आपको पता है वहाँ पर इंटरनेट नहीं चल रहा हो सकते है मिल पाया हो ठीक है आप तो हर चीज अपडेट कर देते हैं वेबसाइट पर इंटरनेट पर नहीं मिल पाया होगा आप खुद भी समझ सकते हैं तो ऐसे आलात में उनके लिए अलग से व्यवस्ता करनी चाहिए थी कि अगर ऐसे बच्चे कश्मीर के आंगे महां से आने जा तो आती है इंडरिश कुमार के साथ उनको बताया जाता है कि वारासस माइंड की महिला वहां पर बैटी मिया वाइस चांसलर बन के तो वह तो कहेंगे कश्मीर के बैच्चों के से किसकी सरपरस्ती की बज़ेसे महां पर बैठी हैं और तो इस तरीके से टार्गेट करेंगी बम धमा के मामले में एनाईये ने जिस आदमी को सरकारी गवा बनाए था वो कहा रहा है साब मुझे तो ड्रा धमका के सरकारी गवा बनाए था जी 2014 में बिजनावर बम धमा का केस हुआ था जिसमें एक घर में इसतिक वो घर किसी हिन्दू खातुन बेवा खातुन का घर था उसमें भाम धमा का हुआ था उसमें खुद आरोब है कि उनके यहां 2-4 लड़के किराये पर रहते थे और उसी कमरे में धमा का हुआ आरोप है कि वो लोग वहां बम साजी कर रहे थे बाराल ये मामला जो है पहले वहां की निचली अदालत में गई तो वहां के जो वोकला थे उन लोगों ने जो है इस मुकदमे में आरोपियों की पहर्वी करने से इंकार कर दिया जिसके बाद ये मामला जो है एनाये के हवाले किया गया आज कल वकीलों का भी तो धर्म जा गया है ना जी अब यह मामना वकील नहीं रहा है ऐसे में मैं आपको रोक रहा है वकिल साब मैं डॉक्टर राजीव धमन को सलाम करना चाहता हूं जिस तरीके से बापरी मस्धित मामले की वो पूरी पैरवी कर रहे हैं बहुत सब्सक्राइब करना चाहता है उन्होंने पहले ही जजमेंट सुना दिया कि कनाया दोशी और मार रहे है को यह गुंड़ाइगा अलम है बताइए वकील पत्रकार जबी सोच के साथ जीने लग जाएगा देश में तू बचेगा क्या पुलीस तो पहले से ही तलबे चाटती ह क्योंकि राजबक्त होती है अब यह मामला जो है लखनो की एनाईय अदालत में चलना है वहां पे सरकारी गवा समूद खान अलवर ने अनवर का आरोप है कि एनाईय ने जो है जो बयान दिया है उनके हवाले से वह जोटा बयान है और उसने यह कहा है कि और एनाईय जो है जो और आरोपी हैं उनपर भी जो है जो जो ए जो बयान के लिए दबाव बना रही है और बाकाइद़ा उन में से जो कई आरोपी है रईस अब्दुल्ला फुरकान नदीम और एक खातून है हसना बताया कि उनमें से एक नदीम का तबादला जो है बारभ बंग की जेल कर द यहां असल में यह मामला जो है अभी दो साल पहले जो है इस मामले में जम्यत ओल्मा हिंद ने जो है मदाखलत की और इसका मामला पहले जो है कोई और सरकारी वकिल देख रहा था बाद में जो है इन लोगों का मामला जो है जम्यत ओल्मा के हिंद में जब आया तो फिर अजसर और तरीके से वक्यलों से बात करके लखने की कोशिश करूं के मामला काफी कंबीर है, जिसे सरकारी वक्यली बनाया गया, वो कह रहा है कि अना ये ने दबाव में उससे बैन दिलवाया है, या उसका जूटा बैन दर्ज किया, उसने ऐसा कोई बैन नहीं दिया है, चोथी खबर का रूख कर लेते हैं दिली वक्फबोर्ड को अपना काका नगर वाला ओफिस वापिस मिल गया जी देली वक्फबोर्ड की एक प्रोपर्टी जो है काका नगर में थी वहाँ बताते हैं कि वह एक आलिशान दफ्तर था जिस पर मारूफ टीवी एंकर सुहेव इल अच्छा काम कर रही है वह आँ प्रोगम वहा था था लीट शोचें का पहला ऐसा प्रोगरम नहीं गाता क् монह था दिल्ली के स्टूडियो से में आपके साथ सुहेब लियासी सीडियें उतरती वे एक शक्स और जन्नाट पैदा हो जागा करती थी लोगों के अंदर लेकिन चीज यहां पर देखेगा कि मुस्लिम होने के नाम पर भी वाक्ष किया गया यह वो लोग हैं जब बताते हैं कि अंगलगया वही से कड़ जाओगे और महां जाके कपरिस्तान में बैठके समाधी में बैठके महां पर कुरान पाक पड़ रहे हैं पांचवी खबर का और आखरी खबर का रूख कर लेते हैं जिसके बारे में मैंने शुरू में कहा था कि हम लोग ज़्यादा फोकस करेंगे कोड से मुकदमा जीत गए हैं वो शाह मर्दा का जो जो और बाक के अंदर इस्तित है करोडों की संपती है और महां पर कर्बला यूरस्टी बनाने के बात कर रहे हैं लेकिन साब कोड से जीतने के बाद उनकी रहा में सबसे जादा अडंगे जो अड़ा रहा है आरोप है कि दिली वाक बोरड वो अडंगे अड़ा रहा है कैसे कैसे अड़ा रहा है ठोड़ा तफसील से बताईए जी देखे देहली का मरकजी करबला देली की मरकजी करबला और एक बहुत वड़ी वख्फ प्रोपर्टी है दرगा शाह मरता के दाम से जो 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 रहग rap में हैं थीक ह एक शक्त का कब्जा चला आ रहा था अभी दरगाह शामर्दा की कमेटी ने जो है उस प्रोपर्टी के तालुक से जो है कोट से अपना मुकदमा जीत लिया है जिसके बाद खुद कमेटी के अंदर और बाहर भी जो हलचल मची हुई है कमेटी ने पहले जो है अपनी कनी कमेटी का इंतखाव करके का एलान किया और उसमें आगे आने वाले दिनों के लिए नए नए प्रोजेक्ट का भी एलान किया कर्बला यूनिवस्टी कर्बला की जमीन पर यूनिवस्टी बनाने का भी एलान किया वहीं इस पर यानि क्या कहते हैं कि वहीं दूसरी तरफ जो है देहली वक्फ बोर्ट जो है इस बीज में कूद गया और इसने कुछ लोगों के जरीए उस कमेटी के खिलाफ मजाहिरा करके जो है एक नई कमेटी तश्कील दे दी मतलब प्रॉपर्टी का कोट से केस बहाल हो जाने के बाद कमेटी के बीच इगराड शूद गई है और उसमें आरोप लग रहा वक्फ बोर्ट पर जी उसमें वक्फ जो दरगाह शामरदा की जो कमेटी है अन्जूमन हैदरी कमेटी जिसके जनरल सेक्रेटरि बहादूर अबास है उनका आरोप है कि यह जो है यह जो वक्फ बोर्ट क जरिये जो कमेटी तश्कील की गई है नहीं यह जो है जो वक्फ बोर्ट की जमीन पर जो काबिज वसीम हमद है उसको फायदा पहुचाने के लिए किया गया है अरे यानि कि जो कोट में आ रहा है उसके पीछे अब वक्फ बोर्ट कड़ा यह इनका रोग है और इनको जमीन नहीं मिल पा रही है यह नया तनाजा चल रहा है तो आपस में भीड़ा दिया गया है क्या सूरतिहाल और आएगी वह भी आपके सामने लाने की कोशिश करेंगी लेकिन अभी तक मुकदमे की लड़ाई एक लंबे अर्से तक पचास साल से चल रही थी अब जमीन को लेकर आ को सोई है पहले से कमेटी नहीं ती किए अ एसे पहले से जो देखे यही सुनता रहा हूं हूं यह यह दुझा आग के अ में आजिए अन ब्रॉप लगाकर जैकल दिए पहले है अमानत उलत होगे कर बाकादा d दस्तकत दे शल्ची को भी को कृतम करब कर मैंThis वक्राइड के इस्टेमीट को अधार बना गए उसकी कोई पकड़ी और कोई नए एंदर सरकार बनी था, तब से हमने खुले आम देखा है, कि वक्ट बोर्ड की जमीन ओपर किस तरी किसे कब्जे हो रहे हैं लाल मस्जिद की जहां पर जगा हुआ करती थी वहां पर CRPF का कैम बनवा दिया गया कई CBI का कब्जा करा दिया गया इसके लाह मालविन अगर में हमने देखा वो साल के बच्चे को पीट पीट के सलिए मार दिया गया कि अगल बगल के लोग वकबॉर्ड की उस जमीन पर कब्जा करना चाहते हैं यह कोई नया मामला नहीं है वकबॉर्ड पर या रोप लगता रहा है पर क्या आर्विन के जिबाल या मानतुला खां इस मामले पर धियान दे कर हम आपके सामने होंगे हाजिर फिलाल अभी हमें दें इजाज़त